हेलो दोस्तों, नमस्कार। Nice electronics यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मेरा नाम है अजीत कुमार। दोस्तों, आज मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों जो सैटेलाइट मीटर है उसमें फ्रीक्वेंसी कैसे ऐड कर सकते हैं। इसके लिए आपको इस वीडियो को एंड तक देख लेना है और चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर ले और बेल आइकन घंटी को दबा दें ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपको आगे भी मिलती रहेगी। तो दोस्तों देख सकते हैं हमारा जो सैटेलाइट फाइंडर है ये अभी चार्ज हो रहा है। देख सकते हैं यहाँ पे चार्जिंग मोड में अभी लगा हुआ है। और दोस्तों यही देख सकते हैं, यहीं पे मैं वीडियो अपना रिकॉर्ड करता हूँ और रिपेयरिंग भी यहीं पे करता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे कुछ आपको ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा है। देख सकते हैं लाइव प्रूफ के साथ आपको दिखाता हूँ। और यही मेरा ट्राइपॉड है दोस्तों, देख सकते हैं। इसी में मैं मोबाइल को यहाँ पे फंसा कर और यहाँ पे जो स्क्रीन मतलब वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और वहाँ पे प्रोग्रामर रखा हुआ है हमारा, देख सकते हैं। और यहाँ पे एक होम थिएटर रिपेयरिंग के लिए आया है दोस्तों, इसको आपको दिखा देता हूँ। इसमें दोस्तों यहाँ पे जो आईसी है देख सकते हैं, ये वाला आईसी, ये वाला, ये जल चुकी है, देख सकते हैं इसका बॉडी जल चुकी है, इसको भी रिपेयरिंग करना है हमको। और दोस्तों चलिए आपको दिखाते हैं, बैक कैमरा अब चालू करते हैं और आपको दिखाते हैं कि कैसे जो सैटेलाइट मीटर है उसमें फ्रीक्वेंसी कैसे ऐड करते हैं। तो चलिए फटाफट से आपको दिखाते हैं। तो चलिए हम इसमें ट्राइपॉड में अपना मोबाइल जो है उसको लगा लेते हैं और उसके बाद आपको दिखाते हैं। फाइनली दोस्तों मेरा जो मीटर है ये चार्ज हो चुका है, देख सकते हैं यहाँ पे लाइट भी बुझ गई है। और इसको फिर से हम निकाल कर और फिर लगाएंगे तो यहाँ पे चार्जिंग का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पे लाइट जलने लग जाती है। तो ऐसे कोई बात नहीं है दोस्तों, इसको हटा दीजिए। और ये मेरा फुल चार्ज हो चुका है। और इसका दोस्तों प्राइस है चार हज़ार से पाँच हज़ार रुपया, बहुत ही आसानी से मिल जाता है। और दोस्तों इसमें पच्चीस सौ एम एच का बैटरी दिया हुआ है, ये नया मॉडल है Y S M triple nine D X, देख सकते हैं। तो चलिए इसमें आपको frequency add करके दिखाते हैं। तो यहाँ से ऑन होगा दोस्तों, और ऑन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। पहले आपको सिग्नल कैसे सेट करना है वो मैं बताता हूँ। तो यहाँ पे सिग्नल स्क्रीन पे आकर और ये वाला बटन को ओके कर देना है। देख सकते हैं ये ddfreedish का जो आपको देखने को मिल रहा है, ये ddfreedish का है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दूसरा सैटेलाइट सेट करना है। तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ से ये वाला बटन दबाएंगे तो यहाँ पे बहुत सारा आपको सैटेलाइट नज़र आ जाएगा। और दोस्तों मदनी चैनल का भी देख सकते हैं यहाँ पे मदनी चैनल का ये फ्रीक्वेंसी है दोस्तों, लेकिन मदनी चैनल का फ्रीक्वेंसी चेंज हो चुका है। तो यहाँ पे दोस्तों ये वाला फ्रीक्वेंसी है बारह तीन सौ, इसको आप वहाँ पे सेट कर दीजिए, हंड्रेड परसेंट सेट हो जाएगा। ये वाला फ्रीक्वेंसी बारह तीन सौ, ऊपर वाला जो है बारह चार सौ सत्ताईस, ये बंद हो चुका है, ये वाला नीचे वाला चालू है, अभी चेंज हो चुका है, केवल मदनी चैनल वाला हो गया ये वाला। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों A B S law set सब कुछ यहाँ पे मैं फ्रीक्वेंसी को ऐड करके रख दिया है, जो भी सेटेलाइट है उसका। तो चलिए हम बैक आते हैं, रिटर्न का ऑप्शन दबेंगे यहाँ पे तो ये बैक आता है। और यहाँ पे टिप्पी यानी फ्रीक्वेंसी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। नए frequency add करना चाहते हैं तो नए frequency add कर सकते हैं, और जिसको एडिट करना चाहते हैं एडिट भी कर सकते हैं। तो नए frequency के लिए यहाँ पे ओके बटन करेंगे प्रेस, और जो भी सेटेलाइट में ऐड करना है, मान लीजिए हमको ddfreedish में ऐड करना है तो यहाँ पे ओके बटन करेंगे और यहाँ पे frequency add कर सकते हैं। और यहाँ पे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। तो चलिए ये तो जान गए, यहाँ पे frequency आप डालिए और ओके बटन करिए प्रेस और हो जाएगा। तो मैं नहीं सेट करूँगा यहाँ पे, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे frequency नहीं सेट कर रहा हूँ, पहले से मेरा सेट है। उसके बाद यहाँ पे सेटेलाइट सेट करना है तो सेट मैनेजर में आना है और यहाँ पे ओके बटन करना है। जैसे कि आपको एडिट करना है कोई सा भी यहाँ पे सेटेलाइट, तो यहाँ पे एडिट कर सकते हैं, या आपको नया सेटेलाइट ऐड करना है तो ऐड सेटेलाइट पे आना है, ओके बटन करेंगे और यहाँ पे सेटेलाइट नेम आप दे देना है। तो ओके बटन करेंगे तो यहाँ पे जो भी सेटेलाइट देना है उसको आप दे सकते हो, देख सकते हो यहाँ पे जैसे ही मैं लिख रहा हूँ वो लिखा हुआ आ रहा है। उसके बाद फिर आपको रिटर्न आना है और यहाँ पे जो जी कितना एंगल पर चलता है, जैसे तिरानवे पॉइंट फाइव डिग्री ईस्ट पे ये ddfreedish चलता है तो यहाँ पे 93 कर देना है, आप पॉइंट फाइव देख सकते हैं, ओके बटन कर देंगे। और यहाँ पे एक बात ध्यान रखना है दोस्तों, एल एन वी टाइप, यहाँ पे एल एन वी टाइप में केवल यूनिवर्सल ही रखना है, हो गया। उसके बाद यहाँ पे बैक करेंगे और इधर ले आकर ये वाला यस पे ओके कर देंगे तो सेव हो जाएगा। तो मैं सेव नहीं करूँगा क्योंकि मैं पहले से ही सेव करके रखा है। दोस्तों कुछ ऐसा ही आपको देखने को मिल जाता है। ये दोस्तों बहुत ही अच्छा मीटर है यूरी ट्रिपल नाइन, और इसमें दोस्तों आपको जो भी कुछ करना है वो आसान है दोस्तों करना, इसमें बहुत ही आसानी से ये चल जाता है। और दोस्तों यहाँ पे लैंग्वेज आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ पे हिंदी हो गया, देख सकते हैं, जो भी लैंग्वेज चाहते हैं वो कर सकते हैं। और यहाँ पे बटन के लिए भी देखिए, इसको मैं ऑफ करके रखता हूँ क्योंकि ज़्यादा दोस्तों बैटरी खाए ना ये, इसलिए। और इसमें एक लाइट भी दिया हुआ है, देख सकते हैं। अच्छा है, लाइट दे दिया हुआ है तो अच्छा है ना दोस्तों, क्योंकि रात में भी आप प्रॉपर तरीके से डिश को सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों यही था, इसमें कुछ खास नहीं है दोस्तों, लेकिन ये मीटर बहुत ही मस्त है, इसको परचेज कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों डीसी के लिए चार्जिंग दिया हुआ है और ये सॉफ्टवेयर के लिए यूएसबी दिया हुआ है। दोस्तों बहुत ही अच्छा ये मीटर है, देख सकते हैं। और यहाँ पे दो पोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। तो I hope ये वाली वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन घंटी को दबा दीजिए ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपको आगे भी मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।